Good morning everyone, 5th class. Today is sixth of February और डे है सैटरडे। तो आज हम करेंगे कुछ important MCQs multiple choice question. ठीक है, आपने जो वो करेक्ट ऑप्शन जो वो चूज करना है। आपको यहाँ पे हर एक क्वेश्चन के जो वो, अ, फोर ऑप्शन मिलेंगे। अ, फोर ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन जो वो सही होगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इनको अच्छे से सॉल्व करेंगे। अ, फर्स्ट है the product of two number is equal to. ठीक है, अ, जैसे मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, जैसे फाइव है मेरे पास एक नंबर और एक नंबर है मेरे पास थ्री, तो फाइव को मैंने थ्री से मल्टीप्लाई कर लिया। ठीक है, फाइव को मैंने, अ, थ्री से जब मल्टीप्लाई किया तो कितना आ रहा है, फिफ्टीन आ रहा है। तो ये जो यहाँ पे, अ, आ रहा है, जैसे फिफ्टीन आ गया तो इसको बोलेंगे हम लोग प्रोडक्ट। क्या बोलेंगे, प्रोडक्ट, मतलब कि इन, इनका जो भी प्रोडक्ट आ रहा है वो आ रहा है, अ, फिफ्टीन। लेकिन यहाँ पे जो प्रोडक्ट तो हमारे पास, अच्छा प्रोडक्ट भी हमारे पास ऑप्शन में है, आ, तो ऐसे तो मैं नहीं बोल सकता कि product of two number is equal to, product of number नहीं बोल सकता हूँ। ठीक है, मतलब कि इनका ये जो प्रोडक्ट आ रहा है वही इसको पूछ रहा है कि ये किसके इक्वल हो सकता है, कि क्या फर्स्ट ऑप्शन है एलसीएम के इक्वल हो सकता है, सेकंड ऑप्शन है एचसीएफ के इक्वल हो सकता है, थर्ड है एलसीएम और एचसीएफ के इक्वल हो सकता है, मल्टीप्लाई है बीच में। ठीक है, अब देखिए, अ, ये जो फिफ्टीन है इसको निकालने के लिए हम लोग पहले एलसीएम निकाल लेते हैं। एलसीएम का मतलब होता है कि इन दोनों का एक लीस्ट कॉमन मल्टीपल होना चाहिए। ठीक है, जैसे फाइव के मल्टीपल मैं लिख रहा हूँ फाइव, ठीक है, फाइव के मैं मल्टीपल लिखने जा रहा हूँ, फाइव हुआ और एक टेन हो गया, एक हो गया फिफ्टीन, एक हो गया ट्वेंटी। ठीक है, ऐसे आगे तक चलते जाएँगे। अब थ्री के मल्टीपल मैं लिखने जा रहा हूँ, थ्री हो गया, फिर सिक्स हो गया, फिर हो गया नाइन, फिर हो गया और नाइन के बाद आ जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व के आ जाएगा फिफ्टीन। तो हमारे पास हमें पता है कि हमें चाहिए लिस्ट। लिस्ट का मतलब है सबसे छोटे से छोटा, छोटे से छोटा कॉमन मल्टीपल कौन सा मिल रहा है, थ्री तो नहीं है, यहाँ पे सिक्स नहीं है, नाइन नहीं है, ट्वेल्व नहीं है, फिफ्टीन। फिफ्टीन हमारे को सबसे छोटे से छोटा मल्टीपल मिल रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि थ्री और फाइव का जो भी मल्टीपल है वो है फिफ्टीन। अब हमने देखिए एलसीएम तो निकाल लिया, एलसीएम कितना आ रहा है, एलसीएम आ रहा है फाइव और थ्री का, जैसे फाइव और थ्री का जो भी एलसीएम आ रहा है वो आ रहा है फाइव थ्री जा फिफ्टीन। ठीक है, फिफ्टीन ही आ रहा है, ठीक है, फिफ्टीन ही आ रहा है। अब एचसीएफ की बात करते हैं। एचसीएफ का मतलब है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। ठीक है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो कॉमन फैक्टर देखिए कौन सा है, कॉमन फैक्टर का मतलब है कि इन दोनों को जो भी आ, मतलब कि जो कॉमन फैक्टर है इनका, ठीक है, जो भी इनको मल्टीप्लाई करने पर मतलब कि एक कॉमन आना चाहिए दोनों का ही। ठीक है, तो फाइव और थ्री का ये तो दोनों अलग अलग नंबर है क्योंकि ये ऑड नंबर भी है। ठीक है, ऑड नंबर के साथ ही ये प्राइम नंबर भी है, तो इसके लिए इनका जो भी कॉमन है होगा वो कुछ भी नहीं है, मतलब कि एक होगा। ठीक है, तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर एक ही है इनका। आ, तो इसका मतलब है इन दोनों को अगर मैं मल्टीप्लाई कर लूँ, इन दोनों को अगर मैं मल्टीप्लाई कर लूँ, वैसे इन द-, इसका जो भी आंसर है वो कुछ और भी हो सकता है, जैसे फिफ्टीन मल्टीप्लाई बाय वन तो फिफ्टीन ही आ जाएगा आंसर। इसका मतलब ये हुआ कि प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर जो है वो एच सी एफ और एल सी एम को मल्टीप्लाई करने पर भी फिफ्टीन आ रहा है। लेकिन हम अगर बात करें कि एलसीएम के इक्वल भी हो सकता है क्योंकि फिफ्टीन ही है एलसीएम भी, क्योंकि एच सी एफ पे मल्टीप्लाई करने पर तो वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन ही रहेगा। ठीक है, तो इसका बहुत सारे आंसर हो सकते हैं। वैसे तो दो, दो आंसर इसके हो सकते हैं। एच सी एफ तो खैर वन आ रहा है, ठीक है, आ, लेकिन एक एग्जांपल से मैंने थ्री और फाइव लिया है, किसी और नंबर का लेंगे तो भी वही आएगा, ठीक है। तो एलसीएम भी इसका जो है वो आंसर हो सकता है, लेकिन आपका जो भी सही फार्मूला है वो है कि एलसीएम और एचसीएफ के इक्वल होता है, मतलब कि एलसीएम और एचसीएफ को अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो वो इसके इक्वल आ जाएगा, ठीक है। The product of two number is equal to LCM and its LCM, ठीक है, एलसीएम मल्टीप्लाई बाई एचसीएफ इसके वो इक्वल हो जाएगा। हमारा जो आंसर होगा वो C is the right option. जैसे हमने एग्जांपल लिया था थ्री और फाइव का, तो उसमें तो एलसीएम भी आ, हो, हो सकता था, ठीक है, लेकिन किसी कोई और एग्जांपल लेंगे तो वहाँ पे जो वो एलसीएम नहीं आने वाला है, कुछ और आने वाला है। क्या आने वाला है? एलसीएम मल्टीप्लाई बाई एचसीएम के इक्वल होने वाला है, ठीक है। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा सी। देखिए सेकंड सेकंड क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे लिखा है nine six five two, nine six five two को यहाँ पे पूछा है मल्टीप्लाई किससे किया जाए कि nine six five two zero zero हो जाए। तो देखिए लास्ट में दो जीरो है, nine nine six five two के आगे जो वो दो जीरो है, इसका मतलब दो जीरो किसमें होती है, हंड्रेड में होती है, तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा। फिर इसके आगे थ्री जीरो होती है तो थाउजेंड आ जाएगा। ये तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। आ, आगे वाला क्वेश्चन देखिए, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। One by three five by four multiply कर रहे हैं इसको टू बाई फाइव, ठीक है। वन बाई थ्री जो वो इस साइड है, बीच में इक्वल टू लगा है, फाइव बाई फोर भी इस साइड है, तो कौन सा बच गया टू बाई फाइव, तो टू बाई फाइव यहाँ पे आ जाएगा, सिंपल सा है। The answer of multiplication is called, ठीक है, दो आंसर जो आंसर होता है मल्टीप्लिकेशन का, जैसे मैंने थ्री और फाइव ऊपर एग्जांपल लिया था, थ्री और फाइव का आ रहा था फिफ्टीन, तो फिफ्टीन को क्या बोला था मैंने प्रोडक्ट, तो इसका आंसर हो जाएगा product. Year 2015 has dash days, ठीक है, ये पूछा है कि 2015 में आ, कितने डेज थे, ठीक है। तो अब आपको कैसे पता चलेगा कि वो आ, वैसे आपको पता है कि एक ईयर में जो वो 365 होते हैं, लेकिन जब लीप ईयर होता है तो वो 366 का होता है। अब आपको कैसे पता चलेगा कि वो 2015 जो है वो लीप ईयर था या नहीं, ठीक है। तो याद रखिए जो जो है वो फोर से डिवाइड हो जाए, जैसे टू थाउजेंड है, जैसे कि टू थाउजेंड नहीं टू थाउजेंड ट्वेंटी टू लेते हैं, ठीक है, जो आने वाला है अगले से अगले से जो अगला साल आने वाला है, ठीक है, two thousand twenty two, two thousand twenty one तो चल पड़ा है, ठीक है, जनवरी, और तो टू थाउजेंड ट्वेंटी टू को चेक कैसे करना है कि लीप ईयर, तो फोर से डिवाइड करेंगे। अब आपको दिख रहा होगा ट्वेंटी टू है तो फोर से नहीं जाता है, तो मतलब कि लीप ईयर नहीं है। लेकिन जब आपका शताब्दी वाला ईयर आ जाता है जैसे कि टू थाउजेंड, तो इसको जब वो टू फोर से नहीं करते हैं, इसको जो वो फोर हंड्रेड से कर देते हैं हम लोग, ठीक है। तो इसको आपने याद रखना है। आ, लेकिन अगर आप ऐसे याद रखें कि टू थाउजेंड, ठीक है, टू थाउजेंड ट्वेंटी जो है वो एक लीप ईयर था, ठीक है, तो इसके चार साल बाद जो है वो लीप ईयर आएगा, मतलब कि 2024 को आएगा, 96 को था, 2000 को आया, 2004 को आएगा, 2008 को आएगा, 2012 को आएगा, 2016 को आएगा। फिर इसका मतलब है 2015 तो आया ही नहीं, क्योंकि वैसे भी 2015 जो है वो फोर से डिवाइड नहीं होता है, क्योंकि फोर के लिए आपने जो वो डिविजिबिलिटी टेस्ट जो वो पढ़े हैं, ठीक है, 15 लास्ट वाले जो लास्ट वाले जो दो डिजिट हैं वो जो फोर से डिविजिबल होने चाहिए, तो 15 तो नहीं होता है। इसका मतलब है कि 2015 भी फोर से डिवाइड नहीं होता है, इसलिए लीप ईयर नहीं है। लीप ईयर नहीं है तो 365 ही इसका आंसर होगा, 365 ही इसका आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, the sum of place value of seven seven in number two three one seven zero seven is, ठीक है, तो ये पूछ रहा है कि sum of the place value of seven. तो यहाँ पे इस नंबर में पूछा है कि जैसे कि यहाँ पे नंबर लिखा है two three one seven zero seven, तो इसमें पूछा है कि सेवन सेवन एस लगा है ना सेवन के आगे, मतलब कि यहाँ पे जितने भी सेवन है उनकी प्लेस वैल्यू का सम कितना होगा। तो पहले तो फर्स्ट वाले सेवन की निकालते हैं, तो फर्स्ट वंस वंस पर है तो इसका सेवन ही होगा, seven multiply by one seven ही होगा इसकी प्लेस वैल्यू। लेकिन ये जो वंस टेंस हंड्रेड पोजीशन पर वाला सेवन है वो है सेवन मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा सेवन हंड्रेड। तो सेवन हंड्रेड प्लस सेवन, तो सेवन हंड्रेड सेवन इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, when we divide any fraction by itself the quotient is always, ठीक है, ये बोल रहा है कि किसी भी फ्रैक्शन को जो वो उसी के साथ जो वो डिवाइड करने पर, अच्छा डिवाइड करना है, ठीक है, डिवाइड करने पर जो अब वो क्वोशेंट कितना आता है। तो देखिए फ्रैक्शन लेते हैं, जैसे वन बाई टू लिया मैंने, वन बाई टू को वन बाई टू से डिवाइड कर दिया तो वो कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा तो जीरो नहीं बचेगा, याद रखिए वन बचेगा, हाँ ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा one, one is the right option. Last question है आज का, यहाँ पे लिखा है जीरो, अच्छा यहाँ पे डिवाइड वन, यहाँ पे आप देख लें डिवाइड लगा है, ठीक है, जीरो को यहाँ पे एट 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 से डिवाइड किया हुआ है, तो ध्यान रखिए जीरो को चाहे किसी भी नंबर से डिवाइड कर दो, किसी भी नंबर से डिवाइड कर दो, वो जीरो ही रहेगा। लेकिन अगर किसी नंबर को जो है वो जीरो से डिवाइड करेंगे तो वो नॉट डिफाइंड हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा, ठीक है, इस बात को आप याद रखिए। तो जीरो से डिवाइड करने जा रहा है, इसका मतलब है कि ये तो जीरो होने वाला है, लेकिन अगर ये जो वो जीरो जीरो से डिवाइड करते हैं इसको, ठीक है, ये तो जीरो डिवाइड हो रहा है, लेकिन अगर जीरो से डिवाइड करते हैं मतलब कि जीरो जो वो डिनोमिनेटर में होता, यहाँ पे तो जीरो जो वो न्यूमरेटर में है तो तो जीरो ही आएगा, लेकिन जीरो अगर कहीं गलती से जो वो डिनोमिनेटर में आ गया, इसका मतलब है नॉट डिफाइंड, इनफाइनाइट बन जाएगा, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जीरो। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, इन एमसीक्यूज की आप प्रैक्टिस करिए। Okay, thank you and have a nice day.